Jio की तरफ से अनाउंस किया जाता है कि Jio ने 1 Gbps की स्पीड को टेस्ट किया है 5G के अंदर Qualcomm के सपोर्ट के साथ। इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि Jio के द्वारा बताया जा रहा है कि पहली बार India में कोई ऐसी कंपनी है जिन्होंने अपने दम पे काम किया है, बाहर से किसी कंपनी का सपोर्ट नहीं लिया गया है, मतलब कि इक्विपमेंट्स जो हैं वो Jio के द्वारा ही डेवलप किए जा रहे हैं। Jio 5G रैन क्या है और किस प्रकार से वो मदद करने वाला है आने वाले टाइम के अंदर बाकी कंपनीज की, इसके बारे में आपको आगे देखने को मिलेगा। लेकिन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, क्या हमारा वन जीबी का फाइल एक सेकंड में डाउनलोड हो जाएगा? बिल्कुल आपके इस क्वेश्चन का आंसर वीडियो के आगे देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दें कि Jio के द्वारा बहुत जल्द एक 5G फोन लॉन्च किया जाने वाला है जिसकी कीमत आपको पांच हजार रुपए से कम पे करनी पड़ेगी। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, Jio के द्वारा एजीएम के अंदर बताया गया था कि India को 2G मुक्त करना है और 2G मुक्त करने के लिए वो लोगों को 4G की तरफ लेके आ रहे हैं और चांसेस ये है कि डायरेक्ट 2G से 5G में कन्वर्ट किया जाए। बहुत सारे ऐसे कस्टमर्स भी हैं। वैसे तो Jio के आज के डेट में 4G कस्टमर्स 40 करोड़ को पार कर चुके हैं, लेकिन Jio की नजर उन 40 करोड़ लोगों के ऊपर है जो कि आज के डेट में India के अंदर 2G का इस्तेमाल करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो रिपोर्ट निकल के आई है उसके अंदर बताया जा रहा है कि 5000 से इसकी शुरुआत होगी 5G फोन की, लेकिन आपको हो सकता है कि इसके अंदर आपको 5G डेटा देखने को मिले जो कि आपको कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट तरीके से देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि पांच रुपए जो आप प्राइस पे करने वाले हो वो ग्रेजुअली हो सकता है कि आने वाले कुछ समय के अंदर घटाते हुए 3000 तक लेके आया जाए। वैसे तो एक बड़े मीडिया हाउस की तरफ से रिपोर्ट किया गया था 4000 प्राइस हो सकता है Jio के इस स्मार्टफोन का, लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट एक और आपको बता दें कि Jio ने टाई अप किया था Google के साथ, फेसबुक के साथ और साथ ही साथ Qualcomm के साथ। अब इन सारी बड़ी कंपनीज के साथ टाई अप करने का मतलब यह हो जाता है कि Jio अगर Google के साथ टाई अप कर रहा है तो इस प्रकार के सॉफ्टवेयर को बनाएगा और इस प्रकार के सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करेगा जो कि आपको कम डेटा के साथ और साथ ही साथ कम रैम और कम स्पेस के साथ आपको फोन को ऑप्टिमाइज करके दे कि आप अच्छे तरीके से Jio का फोन इस्तेमाल कर सके, वो भी 5G के अंदर। इसके साथ आपको एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दें कि फोन के अंदर जो सबसे ज्यादा एप्लीकेशन इस्तेमाल किए जाते हैं आज की डेट में, व्हाट्सएप, फेसबुक और इंस्टाग्राम, इन तीनों एप्लीकेशंस को हो सकता है कि इस फोन के हिसाब से ही बनाया जाए, एक तरीके का एप्लीकेशन तैयार किया जाए जो कि एक जीबी रैम वाले फोन में अच्छे तरीके से स्मूथली चले और आपको स्पीड भी बढ़िया दे। आने वाले समय के अंदर इसके ऊपर जो भी रिपोर्ट निकल के आएगा वो जरूर देंगे, लेकिन उससे पहले कुछ इंफॉर्मेशन निकल के आ रहा है 5G के बारे में, जिसके बारे में बताना बहुत जरूरी है। सबसे पहले Qualcomm के साथ Jio का टाई अप होता है, लगभग 700 करोड़ के आसपास Qualcomm ने पे किया है Jio को और उन्होंने स्टेक लिया उसके अंदर। और बताया जा रहा है कि 1 Gbps जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इसके अंदर आपको स्पीड टेस्ट रन में पार कर लिया गया है। आने वाले कुछ समय के अंदर हो सकता है कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन मतलब कि गवर्नमेंट ऑफ India की तरफ से जैसे ही अनाउंस किया जाए 5G ट्रायल्स का, Jio सबसे पहले आगे आएगा और बाकी जो टेलीकॉम कंपनीज है उनको हेल्प भी करेगा आगे आने में। लेकिन इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, क्या हमें 1 Gbps की स्पीड देखने को मिलेगी? 1 Gbps का मतलब यह है कि एक जीबी की फाइल क्या हमारी एक सेकंड में डाउनलोड हो जाएगी। तो आपको बता दें कि Jio की तरफ से जो प्रेस रिलीज जारी किया गया था उसके अंदर बताया गया कि 1 Gbps की स्पीड उनके द्वारा टेस्ट की गई है, मतलब ये कि 1 गीगा बीट्स पर सेकेंड।
अब इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि जीबी जो होता है, जो हम इस्तेमाल करते हैं आज की डेट में अपने फोन के अंदर एक जीबी, वो गीगाबाइट होता है। 8 bits is equal to 1 byte, मतलब ये कि 1 Gbps की स्पीड जो टेस्ट रन की गई है उसका मतलब ये है कि 125 Mbps पर सेकेंड, ठीक है, मेगाबाइट पर सेकेंड। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, क्या ये असली स्पीड है? बता दें आपको कि इसका 1/8 करते हैं तो वो आपको डाउनलोड स्पीड देखने को मिलने वाली है। मतलब है कि 15 Mbps तक आपको डाउनलोड स्पीड 5G के अंदर इस हिसाब से मिलेगा, जो कि टेस्ट रन किया गया है आज की डेट में jio के द्वारा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप 15 Mbps का स्पीड 5G में फास्ट है, लेकिन इंपॉर्टेंट बात यह बता दें कि India के अंदर आज की डेट में सिर्फ jio के 40 करोड़ उपभोक्ता हैं और सभी के पास आज की डेट में 4G का ही नंबर है। लेकिन आप कमेंट करके बता सकते हैं कि आपके एरिया में जो ब्राउजिंग की स्पीड होती है वो कितनी आती है, और इसके अलावा आप डाउनलोड किसी चीज को करते हैं तो कितनी आती है। मेरे हिसाब से 1 Mbps की स्पीड बहुत कम लोगों के एरियाज में आती होगी, बहुत ज्यादा एरियाज में आपको केबीपीएस में डाउनलोड करने को देखने को मिलता है। तो इस प्रकार से देखा जाए तो जो 5G की स्पीड है वो काफी लंबी चौड़ी और बड़ी दिखेगी, क्योंकि आपको केबीपीएस में आज की डेट में डाउनलोड देखने को मिल रहा है। लेकिन बाकी किसी और कंट्री से कंपेयर करते हैं तो उस हिसाब से ये स्पीड अच्छी नहीं है कि India के अंदर एवरेज स्पीड बताया जाता है कि 11 Mbps का 4G के अंदर देखने को मिलता है, लेकिन ये शायद ही किसी को देखने को मिलता होगा जो कि बड़े एरियाज में रहते हैं, जिनके यहाँ नेटवर्क अच्छा हो। लेकिन अगर 5G के अंदर ये स्पीड आपको मिल रहा है जो कि 15 Mbps का होने वाला है, तो ये मेरे हिसाब से जबरदस्त तो नहीं कहा जाएगा, लेकिन हाँ India के अंदर अपनी टेक्नोलॉजी और बनाई जा रही है तो वो अच्छी बात कही जा सकती है। इंपॉर्टेंट पॉइंट एक और है कि एक टेक्नोलॉजी को बनाने में कम से कम 5 से 8 साल लगते हैं, लेकिन अगर jio ने पिछले एक साल के अंदर Qualcomm के साथ मिलके और इतनी जल्दी एक टेक्नोलॉजी को बना दिया है India के लिए, India के लोगों के लिए, तो बहुत अच्छी बात है। आगे मैंने एक वीडियो लगा रखा है जिसके अंदर आपको मालूम चलने वाला है कि अमेरिका के अंदर कैसे आपको 5G स्पीड्स मिल रहे हैं। वहां पे डाउनलोड स्पीड जो होगा, जो भी स्पीड आप देखेंगे उसका 1/8 होने वाला है। मैंने यूएसए का जिक्र इसलिए किया इस वीडियो में क्योंकि ऐसा बहुत सारे मीडिया हाउसेस के द्वारा बताया जा रहा है कि India कुछ ऐसे देश हैं जैसे कि यूएसए, जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया, कोरिया, जहां पे आपको स्पीड 1 जीबीपीएस से ज्यादा देखने को मिलती है। लेकिन ये इंपॉर्टेंट बात नहीं बताई गई है कि वो डाउनलोड स्पीड है, सर्फिंग स्पीड है या क्या है। और 1 जीबीपीएस जो कि जी कैपिटल और बी स्मॉल वाला होता है, उसमें बहुत लोगों को कंफ्यूजन है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्लैरिटी आ गई होगी। लेकिन अगर आपको 15 एमबीपीएस का डाउनलोड स्पीड आज की डेट में दिया जाए और पैसे आपसे 20% एक्स्ट्रा चार्ज किए जाए, तो क्या आप इसके लिए तैयार हो, या फिर आप वाईफाई लगवाना चाहोगे अपने घर के अंदर? जरा कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों ये था jio के ऊपर पूरा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो कि काफी ज्यादा लोगों के द्वारा सही से कवर नहीं किया गया था। आपको अच्छा लगा तो शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है और आने वाले समय के अंदर 5G के ऊपर और भी वीडियोस आपको देखने को मिलने वाले हैं। Thank you so much देखने के लिए।